आज का टॉपिक है सबका फेवरेट और अभी ट्रेंडिंग, वो है Russia vs Ukraine. देखिए, न्यूज़ चैनल्स पिछले एक दो वीक से आपको ये नॉलेज दे रही है कि क्या रशिया अच्छा है, यूक्रेन अच्छा है, क्या वॉर होनी चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, अब पुतिन को क्या करना चाहिए। आइए इस वीडियो में हम शॉर्ट में ये सारी बातें एक ही बार में कर लेते हैं और हमें क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले तो देखिए, व्लादिमीर पुतिन जो रशिया के प्रेसिडेंट है वो ये मानते हैं कि यूक्रेन उन्हीं का पार्ट है, क्योंकि कई सालों पहले यूक्रेन उन्हीं में से अलग हुआ था और उन्होंने अलग रिपब्लिक बनाया। तो पुतिन चाहते हैं, जैसे कि हमारे केस में हम जम्मू एंड कश्मीर, जो कि मेरे भाई से मेरी कल ही बात हुई और उन्होंने कहा कि जैसे हम जम्मू एंड कश्मीर को देखते हैं वैसे ही पुतिन यूक्रेन को देखते हैं। तो हम जब हमारी ज़मीन पाकिस्तान कहता है कि जम्मू एंड कश्मीर उनका है तो हमें भी ख़राब लगता है, तो वैसा ही पुतिन का सिनेरियो है। अब यूक्रेन का सिनेरियो ऐसा है कि उन्हें नेटो जैसे अच्छे दोस्त सभी को मिले कि नेटो ने कहा कि आप हमारे साथ शामिल हो जाइए, हम आपको प्रोटेक्शन देंगे, आप सब ये न्यूक्लियर मिसाइल और ये सब चीज़ें आप दे दीजिए रशिया को, जो उन्होंने कई साल पहले दे दी। रशिया ये मानता है थर्टी परसेंट यूक्रेनियन जो रशियन साइड में है वो रशिया में शामिल होना चाहते हैं और सेवेंटी परसेंट यूक्रेनियन जो यूरोप की तरफ है वो यूरोप में शामिल होना चाहते हैं। ये सिनेरियो सुन के आपको कुछ शायद याद आ रहा होगा कि इंडिया का पार्टीशन भी कुछ ऐसे ही सिचुएशंस में हुआ था। और फिर इन सब के बीच में यूएस है और यूरोपियन पावर्स है जो चाहते हैं कि ये वॉर हो। देखिए, वॉर में डिस्ट्रक्शन होता है ये तो हम सब जानते हैं, पर वॉर के कई फायदे भी है। Yes you are right, war में फ़ायदा भी होता है। जो कंट्रीज वेपन्स बनाते हैं वो चाहते हैं कि वॉर हो, नहीं तो वेपन किस काम का। अगर हथियार यूज़ नहीं होगा तो उस कंपनी में प्रॉफिट कैसे होगा। तो दोनों देशों को उधार पे हथियार दे दिए हैं और जब वो उसका यूज़ करेंगे तो पेमेंट होंगे और ऐसे ही ये दुनिया चलती रहती है। अब नेटो का क्या स्टैंड है? नेटो और बाकी जो यूरोपियन कंट्रीज है उनका ये कहना है कि करारा जवाब मिलेगा रशिया को, और फिर वो घर जाते हैं और उनके पकौड़े तलते हैं और शांति से खाते हैं। तो इन शॉर्ट हम क्या सीखते हैं ये पूरे सिनेरियो का शॉर्ट में हम क्या सीख रहे हैं इससे? हम इससे ये सीखते हैं आपको खुद आपके कंट्री को, अपने घर को और अपनी लाइफ को प्रोटेक्ट करना है। कोविड की बात करें या फिर वॉर्स की बात करें, मैंने तो ये देखा है कि आपको बचाने इस दुनिया में कोई नहीं आएगा। You have to protect yourself, और खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको पावरफुल बनना पड़ेगा और वही है एक वे इस दुनिया में सर्वाइव करने का। हार्ड रियलिटी है पर यही है। अब इंडिया का क्या स्टांस होना चाहिए? देखिए, इंडिया को बहुत सोच समझ के डिसीजन लेना है। क्यों? क्योंकि अगर वो यूरोपियन कंट्रीज का फेवर करता है तो रशिया जो कई सालों से हमें सपोर्ट कर रहा है और टेक्नोलॉजी और वेपन्स डेवलप करने में भी इंडिया की हेल्प कर रहा है, वो दुश्मन बन जाएगा। और अगर डायरेक्ट सपोर्ट रशिया को देते हैं तो यूरोपियन पावर्स और यूएस दुश्मन हो जाएगा। और जो भी यूएस का दुश्मन होता है, यूएस वहाँ पे सीधा जाता है लिबरेशन करवाने और आज़ादी दिलाने और उस गवर्नमेंट और वहाँ के लोगों को मार देता है, चाहे वो ऑयल के लिए हो या कोई भी रीज़न हो।
प्लस इन सिनेरियो में चाइना भी बहुत एक महान प्लेयर है और चाइना बैठे बैठे देख रहा है कि अगर रशिया को शांति से यूक्रेन पूरी दुनिया लेने दे रही है तो फिर चाइना को कौन रोक सकता है। वो भी ताइवान, इंडिया, नेपाल, वो भी काफ़ी थोड़े बहुत कंट्रीज ले ही ले मौके का फ़ायदा उठा के, वो क्यों पीछे रहेगा। तो हमारा कंसर्न एज इंडिया ये होना चाहिए कि हमारी बॉर्डर्स हम प्रोटेक्ट करें और हमारे जो लोग हैं, चाहे वो स्टूडेंट्स या सिटीजन्स हैं, और जो वापस आना चाहते हैं उन्हें लाने का हमें ट्राई करना चाहिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, नमस्ते।